Street style bhutta बना के तैयार करेंगे। बारिश के सीजन में कोई भी हिल स्टेशन आप चले जाओ, देखना कुछ ना मिले लेकिन एक छतरी पकड़ के bhutta वाले ज़रूर खड़े होते हैं, क्योंकि ये जो स्ट्रीट स्टाइल bhutta रहता है बनाने में आसान रहता है और गरम-गरम इसको सर्व किया जाता है। टेस्ट में चटपटा और बनाने के लिए आसान। और ये वाला सीजन में ये जो corn है बहुत बढ़िया मिलता है, तो आसानी से हम इसको घर में बना के तैयार कर सकते हैं। रेसिपी शुरू करते हैं। ये दो corn मैंने ले लिया है। पहले हम इसका कवर को निकाल देंगे। एक्चुअली corn के ऊपर जो कवर बहुत सारे लेयर में होता है उसको एक एक करके पहले निकालना पड़ता है। और corn के अंदर ज़्यादा धूल भी नहीं रहता है क्योंकि कवर होके वो ऑलरेडी पहले से रहता है। फिर भी इसको निकालने के बाद हम एक बार corn को धो के सूखे कपड़े में पोंछ लेंगे। इस तरीके से एक एक करके सारी लेयर को पहले निकाल देंगे। इसमें जो धागा जैसा दिख रहा है उसको भी निकाल देंगे। corn का जो डंडी है इसको पूरा नहीं निकालेंगे, ऐसे ही रखेंगे क्योंकि इसको रोस्ट करने के टाइम हाथ में पकड़ सकते हैं आसान से हम। दोनों corn का कवर को निकालने के बाद इसके ऊपर मेल्टेड बटर थोड़ा लगाएंगे। बटर को मैंने मेल्ट करके रखा था, ब्रश में लेके चारों तरफ फैलाते हुए अच्छे से इसके ऊपर लगा देंगे। Bhutta के लिए मसाला तैयार करेंगे। इसके लिए ले लेंगे हम तीखी वाली मिर्ची हाफ टी स्पून, उसके साथ काला नमक ले लेंगे हाफ टी स्पून, काली मिर्ची पाउडर वन फोर टी स्पून। ये तीन चीज़ों से मैं मसाला बना के तैयार करूँगी। आप चाहे तो इसमें और थोड़ा सा ज़्यादा मिर्ची पाउडर डाल सकते हो अगर आपको तीखा पसंद है तो। फ्लेम को अभी ऑन करेंगे। एक जाली ले लेंगे। इसके बगैर भी हम corn को बना के तैयार कर सकते हैं। एक corn इसमें बनाएंगे और दूसरा corn जो है डायरेक्ट फ्लेम में बना के तैयार करेंगे। इसके ऊपर corn को रख लेंगे। थोड़ा थोड़ा घुमा घुमा के फ्लेम को हाई कर लेंगे और इसको हम तैयार करेंगे। दो से ढाई मिनट के अंदर ये बन के तैयार हो जाता है। बस आपको बीच बीच में थोड़ा थोड़ा इसको घुमाना पड़ता है। बस इस तरीके से बनाते जाना है। ढाई मिनट बाद ये अच्छे से बन के तैयार हो चुका है। आप देख सकते हैं चारों तरफ प्रॉपरली ये कुक हो चुका है। जाली को निकाल देंगे और डायरेक्ट फ्लेम के ऊपर दूसरा वाला corn को बना के तैयार करेंगे। अगर हम जाली डालते हैं तो उसके ऊपर कुछ टाइम के लिए corn को रख सकते हैं, लेकिन फ्लेम में अगर हम डायरेक्ट बनाते हैं तो हाथ में उठाकर घुमा घुमा के बनाना पड़ेगा। और फ्लेम के ऊपर मत रखिएगा, थोड़ा ऊपर डिस्टेंस रख के हाथ में घुमा घुमा के इसको तैयार करना है। बस इस तरीके से सेम टाइम लगता है, उसमें भी ढाई से तीन मिनट लगता है, इसमें भी ढाई से तीन मिनट इस प्रकार लगता है।
वाला भी तैयार हो चुका है तो अभी हम फ्लेम को बंद कर देंगे। दोनों corn को मैंने एक थाली में ले लिया है। इसमें हम अभी नींबू लगाएँगे। एक चौथाई नींबू मैंने ले लिया है। इसमें से जो सीड्स है उसको निकाल दिए। इस तरीके से चारों तरफ़ घिसते जाएँगे ये जो bhutta है उसका। खाने के टाइम थोड़ा चटपटा भी लगेगा ये और टेस्टी भी लगेगा, क्योंकि इसमें हम नींबू डाल रहे हैं, पहले से बटर डाल के इसको हमने तैयार किए थे। सेम प्रोसेस में दोनों भुट्टे में लगा देंगे थोड़ा थोड़ा नींबू। सूखा मसाला का पाउडर हमने बना के रखे थे, उसको चारों तरफ़ घुमा घुमा के इस भुट्टे के ऊपर डाल देंगे और हाथ में थोड़ा थोड़ा लगा देंगे अच्छे से। अभी हमारा स्ट्रीट स्टाइल bhutta बन के तैयार है। बनाने के लिए आसान है और झटपट ये बन के तैयार हो जाता है। कुछ भी इसमें चीज़ ज़्यादा नहीं यूज़ करने का, क्योंकि बटर थोड़ा सा मैंने ग्रीस किया और उसके ऊपर मसाला पाउडर डाला है। आप भी ये रेसिपी एक बार ज़रूर ट्राई करें। रेसिपी के बारे में आपके अनुभव कमेंट सेक्शन में शेयर करें। इस तरीके की बहुत सारे ईजी रेसिपी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और राइट साइड में जो बेल आइकन है उसको क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन करें।